हेलो एवरीवन, hamari lifeline channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं kaddu ki टेस्टी sabji. इसके लिए मैंने कद्दू के छिलके उतार लिए हैं और ये बड़े पीस तैयार कर लिए। अब हम छोटे गट्टे काट लेंगे। अब हम छोटे गट्टे करने जा रहे हैं। इस तरह से छोटे छोटे गट्टे कर लेंगे अपन। इससे क्या है, बड़े गट्टे हो गए तो गलने में प्रॉब्लम ज़्यादा होगी। छोटे कर लेंगे हम अपने हिसाब से। ये इस तरह से पूरे गट्टे कट चुके हैं अब मेरे। अब मैं इनके लिए कढ़ाई रेडी कर लेती हूँ, फिर उसमें डाल दूँगी। ये मैंने गैस ऑन कर दिया है। ये कढ़ाई में गट्टे डाल दूँगी सारे। बच्चे कुछ गट्टे रह गए थे, ये भी मैंने डाल दिए सारे। अब इनमें जल्दी पकने के लिए मैं थोड़ा सा नमक ये नमक डाल दूंगी चुटकी भर और थोड़ा सा पानी डाल दूँ। इससे क्या जल्दी पक जाएंगे गट्टे। ये थोड़ा सा पानी डाल दिया मैंने। अब ऐसे ही पाँच से दस मिनट तक ऐसे ही हिलाते रहेंगे अपन। अब इसमें डालेंगे हम काली मिर्च का पाउडर जो पहले से मैंने कूट लिया है। अब दो चम्मच मिर्ची, क्योंकि कद्दू की सब्जी कम मिर्ची डालने पे मीठी मीठी सी लगती है, तो इसमें हम दो चम्मच मिर्ची डाल देंगे और थोड़ी सी हल्दी पाउडर। इन सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब गट्टे थोड़ा सा पकने को आ गए हैं और ये भी अच्छे से पक जाएगी इसमें डालने से। थोड़ा सा और अच्छे से पकने के बाद हम इसमें अब तेल डालेंगे ऊपर से। कच्चा कद्दू होता है तो अपन केवल तेल में ही बना सकते हैं। वो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत जल्दी। ये कद्दू पूरा पक चुका था इसलिए हमने पहले पानी डाला इसमें थोड़ा सा पकने के लिए। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। ये पूरी तरह से पक जाएगा और इसमें सारे मसाले मिक्स कर दिए अपनों ने। अब हम इसमें तेल डाल देंगे और पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आप इसमें हरा धनिया डाल दो तो और ज़्यादा टेस्ट बनेगा। अब ये कद्दू की स्वादिष्ट सब्जी बनके बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। आप यहाँ कैसे बनाते हैं मुझे कमेंट करके बिल्कुल बताएं। Thank you. और मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो अभी तक subscribe कर दीजिए।